एक सौ उनतालीसवें स्थापना दिवस पर कांग्रेस नागपुर से है तैयार हम के नारे के साथ आह्वान देश की जनता का करने जा रही है। क्या संदेश देश की जनता को यहाँ से दिया जाएगा आज?
देखिए, आज़ादी का इतिहास उठाएंगे, 1885 में कांग्रेस बनी और उन्नीस में देश आज़ाद हुआ। इस दौरान कांग्रेस के स्वतंत्रता सेनानियों ने, नेताओं ने अपना खून पसीना शहादतें देकर इस देश को आज़ाद कराया। गर्व की बात है, हमारी जैसी युवा पीढ़ी आज इस वजह से इस आज़ाद भारत में सांस ले पा रही है और कांग्रेस का 138 साल पूरे होने के बाद 129वें साल में हम प्रवेश कर रहे हैं और बिल्कुल हैं तैयार हम पूरे जोश के साथ। हम देश के किसान, मजदूर, बेरोजगार युवा, महिलाएं, सरहद पे खड़े जवान को विश्वास दिलाना चाहते हैं कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस एक बार फिर से तैयार है। और सबसे बड़ी बात है कि 14 तारीख को घोषणा हो चुकी है कि 14 जनवरी को श्री राहुल गांधी जी एक बार फिर से उनके नेतृत्व में हम सभी लोग भारत न्याय यात्रा की ओर अब बढ़ने वाले हैं। तो बिल्कुल विश्वास दिलाना चाहती हूँ, आज देश भर से 10 लाख, देश के कोने-कोने से 10 लाख कांग्रेस का कार्यकर्ता आज इस ऐतिहासिक दिन पर एकत्रित हुआ है। देश के करोड़ों लोगों को विश्वास दिलाते हैं, हिम्मत मत हारिएगा, एकजुट रहेंगे, यही नारा है, जुड़ेगा भारत जीतेगा इंडिया। और पूरी तैयारी के साथ यहाँ से आगाज होगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 2024 की तरफ जो बढ़ते कदम है। और मुझे पूरा यकीन है भारत की जीत होगी, भारत के एक एक नागरिक की जीत होगी।
एक सवाल और मैम, डोनेट फॉर देश इस कैंपेन को हम लगातार लेकर आगे बढ़ रहे हैं। यहाँ पर भी लोगों से हम ये उम्मीद कर रहे हैं कि वो भी इसमें अपनी भागीदारी सुनिश्चित करें। जनता को लेकर जनता के साथ चलने वाली पार्टी कांग्रेस है, अब क्या कहेंगे देश को?
देखिए, मुझे अभी जानकारी मिली है कि डोनेट फॉर देश जो कांग्रेस के 138वें स्थापना दिवस पे एक पूरा कैंपेन शुरू किया है। आज 10 लाख कुर्सियां हैं और हर कुर्सी पर एक कार्ड रखा है और ये भी मालूम है कि 138 रुपए से दान देने वालों ने 10 रुपए भी दिए हैं, जिसका हम सम्मान करते हैं। और हमारे लिए बहुत बड़ी बात है कि वो मजदूर, वो किसान अपनी मेहनत ईमानदारी की कमाई से 10 रुपए भी दे रहा है। सो आज ये भी हुआ है कि उसमें से कुछ लोगों का चयन होगा लकी ड्रॉ से और राहुल गांधी जी उन्हें उनका जो है सर्टिफिकेट जो है दान के बाद सौंपने वाले हैं। तो मैं देश के लोगों को कहूंगी कि आज़ादी के आंदोलन में कांग्रेस ने काम किया, आपने हर तरीके से योगदान दिया। अब भी उम्मीद करते हैं कि देश का एक रुपया भी और एक कदम भी कांग्रेस को ताकत देने का काम करेगा।
बहुत शुक्रिया मैम। एक सौ उनतालीसवें स्थापना दिवस पर कांग्रेस नागपुर से है तैयार हम का नारा देकर देश को क्या संदेश देना चाहती है?
देखिए, चारों तरफ जो है लोग निराश हैं, परेशान हैं और कांग्रेस ही है जो बेरोजगार को नौकरी दिला सकती है, जो महिला को सुरक्षा दिला सकते हैं, जो सामाजिक सामरसता को जो है पूरी तरह से देश में कायम कर सकते हैं।
सीमा सुरक्षित नहीं है, जवान सुरक्षित नहीं है, जिस तरह से चारों तरफ आतंकवादियों का जो जिससे बोलबाला चल रहा है, तो खड़गे जी, राहुल जी, सोनिया जी, प्रियंका जी और जितने भी कांग्रेस के वरिष्ठ नेतागण के नेतृत्व में आज नागपुर से हम लोग पूरे देश में संकल्प लेके जा रहे हैं कि इस तानाशाही सरकार को उखाड़ के फेंकेंगे और हमारी जो कांग्रेस के, के पास जो उसका जो समाधान है और किसी पार्टी के पास नहीं है।
बहुत शुक्रिया सर। ऐसे समय में जब लोकतंत्र पर लगातार प्रहार हो रहा है और आज नागपुर में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अपना एक सौ उनतालीसवां स्थापना दिवस मना रही है, आप देश को क्या संदेश देना चाहेंगे?
देखिए, देश के सामने बड़ी बड़ी समस्याएं हैं। महंगाई है, बेरोजगारी है, एक देश में घृणा का माहौल है और जो देश को धर्म और जाति के आधार पर बंटवारा करने का चल रहा है, तो यहाँ पर उसका मुकाबला करने के लिए 2024 में जनता को संदेश दे दे रहे हैं कि उनके एजेंडा को हम पूरा करेंगे और हम तैयार हैं, हम हम हैं तैयार हम। तो ये संदेश है कि एकजुट होके अलायंस, INDIA अलायंस कुछ के साथ में चलते हुए और भारतीय जनता पार्टी को हरा के Congress Party के रूप स्थापित करें।
हैं तैयार हम। नागपुर से इस नारे के जरिए एक सौ उनतालीसवें अपने स्थापना दिवस पर कांग्रेस देश को क्या संदेश देना चाह रही है?
देखिए, नागपुर का इतिहास है, जब आप आज़ादी के समय पे भी नागपुर से बहुत ऐसे रणनीतियाँ हुआ है और अंग्रेज़ों को भगाने के लिए तमाम चीज़ें यहाँ से स्टार्ट हुआ। मीन्स इस बार 139 जो कांग्रेस स्थापना दिवस यहाँ से कर रहा है, जो आने वाला जो लोकसभा चुनाव है उसके लिए किस तरीके से ये गूंगे बेरे निकम में जो सरकार है, किस तरीके के तानाशाही जो सरकार चला रहा है, किस तरीके के देश का जनता कहीं ना कहीं परेशान है, तमाम चीज़ों को लेके आज यहाँ इस मन से आदरणीय एआईसीसी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे जी, आदरणीय हमारा नेता राहुल गांधी जी, सोनिया गांधी जी, तमाम उन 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 लोगों का आज एक एक संकल्प है जो किस तरीके से आगे मेन चीज़ है इसमें जो इस देश का आत्मा है लोकतंत्र, लोकतंत्र को बचाना है और किस तरीके के इस देश का युवा हो, किसान हो और महिला हो, सभी लोगों को जो बचाना और ये इस इस देश का जो संविधान और लोकतंत्र को इन लोग ने किस तरीके से ऐसी तैसी करके रखा, ये तमाम चीज़ों को लेके आज इस नागपुर रैली में तो आने वाले जो जो चुनाव है उसको भी लेके यहाँ एक बहुत बड़ा ऐतिहासिक रैली होने वाला है। इसके बाद पूरा आपको देश में जो लोग है, जो किस तरीके से लोग जो बिल्कुल भी एकदम गरीब मजदूर इन तरीके का लोग है, वो सारे लोग किस तरीके के परेशान हैं, वो सारे जो कांग्रेस के साथ इस बार आएंगे और इस देश का संविधान को बचाने का और इस देश का लोकतंत्र को बचाने का काम करें।
Hain Taiyaar Hum. इस मंच से अन्याय के खिलाफ देश की जनता का आह्वान आज इस मंच से किया जाएगा, आपने भी इसका जिक्र किया। लेकिन क्योंकि अब भारत न्याय यात्रा की शुरुआत होने वाली है, उससे देश की जनता को जोड़ने के लिए, न्याय दिलाने के लिए क्या प्लान है और कैसे इसे किया जाएगा?
देखिए, राहुल गांधी जी ने जो भारत जोड़ो यात्रा, जो कन्याकुमारी से कश्मीर तक जो यात्रा किया, उस समय में लगभग साढ़े चार हजार किलोमीटर किस तरीके से उस समय में जो, जो ठंड थे, गर्मी थे, बारिश थे, सारे चीज़ों में किस तरीके से जो 120 लोगों के साथ स्टार्ट हुआ, चलते चलते लाखों लोग जो एक मकसद, एक पैगाम लेके राहुल जी ने जो चली है, तो उस समय में भी राहुल जी चल रहे थे, सारे बीजेपी नेता जल रहे थे। क्यों? करप्शन, अनएम्प्लॉयमेंट, महंगाई और नफरत और हिंसा। जो राहुल जी ने एक बात बोला, नफरत के बाजार में मोहब्बत का दुकान के खोलने का जो बात किया, पूरा देश भर कन्याकुमारी से कश्मीर तक किया। अभी जो मणिपुर से लेके अभी मुंबई तक जो न्याय, न्याय भारत न्याय यात्रा जो स्टार्ट हो रहा है, उस पे आ, लोग बहुत इच्छा रहा, लोग अपने लोग जो ओनली उस पार्ट में यात्रा हुआ, इस पार्ट में यात्रा नहीं हुआ, तमाम लोगों का जो इच्छा था वो अभी ये यात्रा हो रहा है। इस यात्रा में देखिए आपको बहुत जो, जो भारत जोड़ो यात्रा उससे ज़्यादा लोग और समर्थन मिलेगा। और इस यात्रा से एकदम क्लियर कुछ संदेश आज इस रैली में सबके सामने वो जो भी हमारा जो आने वाले दिन के लिए जो आज अनाउंस करने जा रहे हैं, वो सारे चीज़ लेके न्याय यात्रा में लेके जाने का काम करेंगे।
बहुत शुक्रिया सर। पूछ लें उस पर भी। <clears throat> ठीक है, क्यों है मोहित? डोनेशन फॉर देश ये कैंपेन भी कांग्रेस लगातार चला रही है। आज यहाँ भी लोगों को मौका दिया जा रहा है इसमें अपनी भागीदारी सुनिश्चित करने का। आप इस पर क्या कहेंगे?
मैं सभी साथी को निवेदन करता हूँ, उस पे आप सबका कंट्रीब्यूशन ज़रूरी है। जो महात्मा गांधी जी ने आज़ादी के समय में भी इस तरीके का कैंपेन चला था, पूरा देश का उस समय में जो सारे लोग, सभी वर्ग, सभी समाज का लोग ने उसने अपने अपना हिस्सा दिया था। इस बार भी मैं आपसे निवेदन कर रहा हूँ, जो हमारा लड़ाई, जो तानाशाही सरकार और जो कारपोरेट लोग, जो हम दो हमारा दो लोगों को किस तरह ने इस देश के लिए उन लोग ने चलाना चाह रहे हैं, किस तरीके के उनके पास कहाँ कहाँ से पैसे आया, क्या है, पैसे से भी उन लोग ने इस तरीके कर रहा है। अभी Congress Party सभी कार्यकर्ता से आप सबसे मैं निवेदन करता हूँ, अभी Congress Party के आप सब लोग ने इस पे डोनेट करें और हम सब लोग मिलके ये आ, इस देश को बचाने का काम और इस संविधान को बचाने का काम और इस लोकतंत्र को बचाने का काम हम लोग करेंगे।
हैं तैयार हम। नागपुर से इस नारे के जरिए कांग्रेस देश को क्या संदेश देना चाहती है?
देश को समानता का संदेश देना चाहती है। जिस तरह से विषमता बढ़ी है इस देश में, वो चिंता का कारण है। देश विकास तो कर रहा है, लेकिन सवाल ये सामने खड़ा हुआ है कि क्या ये विकास चंद मुट्ठी भर लोगों के लिए है? बाकी देश की जनता क्या करेगी? अगर सही आंकड़ा सामने आए तो अट्ठानवे करोड़ से ज़्यादा लोगों को दो वक्त की रोटी के लिए सरकार पे निर्भर रहना पड़ रहा है, पाँच किलो चावल और आट, आटे के लिए। ये गंभीर परिस्थितियाँ हैं। महिलाओं पे अत्याचार जिस तेज़ी से, जिस रफ्तार से बढ़ रहे हैं और उसमें बीजेपी के नेताओं की संलिप्तता जो है वो प्रशासन को काम नहीं करने दे रही है। आज संकट में है। गोदी मीडिया ये सारी चीज़ें दिखाता नहीं है। आए दिन हम देख रहे हैं कि राजस्थान में कांग्रेस की सरकार क्या गई, गोगामेड़ी का सरेआम हत्या हुई, एक साधु की वहाँ पर सरेआम हत्या हुई और एक बालिका को किस तरह से वहाँ पर कुचला गया, ये सबने देखा है। तो किस तरह की सरकार है, ये सरकार हमें दिख रही है। ये सरकार ने इस देश का संविधान खतरे में लाया है, ये सरकार ने इस देश का लोकतंत्र खतरे में लाया है और जिस तरह से संसद चलाई जा रही है, संसद को जिस तरह से कुचला जा रहा है, उससे निजात जो है वो देना है, उसके लिए है हम तैयार।
एक सौ उनतालीसवां जन्मदिन अपना स्थापना दिवस कांग्रेस आज मना रही है। एक सौ अड़तालीस साल तक अब तक हमेशा से कांग्रेस देश में समता, समानता, संप्रभुता के लिए लड़ती आई है, उसे बरकरार रखने की कोशिश करती रही है। इस लेगेसी को कांग्रेस अब कैसे आगे लेकर जाने वाली है?
देखिए, अगर आप मुझसे पूछोगे कि कांग्रेस का सबसे बड़ा योगदान क्या है, तो मैं ये कहूँगा कि इस देश को लोकतंत्र देना। उस देश को जिसने पाँच हज़ार साल तक राजा महाराजाओं का, सामंतों का राज देखा, उसे लोकतंत्र में ढाल देना, ये कोई आसान काम नहीं था। महिलाओं को उनका स्थान देना, ये कोई आसान काम नहीं था। और गरीबों को बैंकों के रास्ते दिखाना, अगर बैंक नेशनलाइजेशन आप देखोगे तो सर पर टोकरी लेकर जाने वाले लोगों को बाजार में जाकर लोन दिया है, इसे कहते हैं फाइनेंशियल इंक्लूजन। नहीं तो चाय पत्ती का पैसा पेटीएम से कर दिया और हमने पेटीएम के ट्रांजैक्शन बढ़ा दिए और वास्तविकता में इकतीस लाख करोड़ से ज़्यादा कैश बढ़ गई। ये दिखावा कांग्रेस ने कभी नहीं किया। तो ये बहुत बड़ा योगदान है। बाकी हमने हरित क्रांति की, हमने वैज्ञानिक प्रगति की, हमने स्पेस में रिवोल्यूशन किया, हमने न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी में रिवोल्यूशन किया। लेकिन एक अंतर है हमारी सोच में और बीजेपी की सोच में। जब हमने न्यूक्लियर टेस्ट की, उस वक्त हमारा क्या था, एंड बुद्धा स्माइल्स, और बुद्धा हंस रहे हैं। इसका मतलब ये था कि हमने न्यूक्लियर वेपन हमारी और किसी ने वक्र दृष्टि से देखना नहीं चाहिए तो था, लेकिन उसके साथ में हमने कृषि क्रांति की, उस टेक्नोलॉजी से हमने स्वास्थ्य के क्षेत्र में क्रांति की, हमने कई मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में उस न्यूक्लियर एक्सप्लोजन के बाद हमने वो क्रांति की है। तो ये फ़र्क है सोच का, देश को शांति का संदेश देना, दुनिया को शांति का संदेश देना, विकास सबके लिए हो और समानता से हो। और जिन सेक्शंस को आ, समाज में अब तक मौका नहीं मिला, चाहे दलित हो, चाहे आदिवासी हो, चाहे महिला हो, महिला भी, उनका भी कोई बहुत अच्छा स्थान नहीं था, जिसके लिए बड़े बड़े आंदोलन किए गए। महाराष्ट्र में आप जानते हो सावित्रीबाई फुले, ज्योतिबा फुले, धोंडो केशव कर्वे, ऐसे बहुत लोगों ने काम किया है। उसी तत्वों को आगे लेकर हम गए हैं। तो कांग्रेस की ये प्रक्रिया निरंतर रही है। स्वाधीनता संग्राम केवल राजनीतिक स्वाधीनता मिलाने के लिए नहीं था, महिलाओं को सम्मान देने के लिए था, अस्पृश्यता निर्मूलन के लिए था, समानता के लिए था। एक राजा महाराजा और सामंतों से सत्ता निकालकर आम लोगों के हाथों में सत्ता देना था। और एक बात मैं कांग्रेस का कार्यकर्ता के नाते बड़े गर्व से कहूँगा, दुनिया में डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ लैंड, जमीन का आवंटन जो है, एक खून का बूंद न गिरते हुए करने करने का काम कांग्रेस ने किया है। आपने सीलिंग एक्ट देखा होगा, आपने बॉन्डेड लेबर को हटाने का काम जो है वो किया होगा, बीस सूत्री कार्यक्रम जो था इंदिरा जी का वो यही था। तो इतने सारे कार्यक्रम कर दिए, लेकिन एक कर्तव्य का भाव होने की वजह से उसकी कभी हमने एडवर्टाइज नहीं की।
हैं तैयार हम नागपुर से इस नारे के जरिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अपने एक सौ उनतालीसवें जन्मदिन पर देश को क्या संदेश देना चाहती है?
कांग्रेस के वर्धापन दिवस जरा वर्धापन दिवस के उपलक्ष्य में नागपुर में ये एक सौ अड़तीसवां हम लोग स्थापना दिवस मना रहे हैं। नागपुर में 1920 में अधिवेशन जो कांग्रेस का हुआ था, महात्मा गांधी को अध्यक्ष चुना था। गांधी, महात्मा गांधी के युग की सही शुरुआत नागपुर से 1920 से हुई थी। उन्नीस सौ उनसठ में इंदिरा जी को कांग्रेस का यहाँ अधिवेशन हुआ था, उसका अध्यक्ष, राष्ट्रीय अध्यक्ष चुना गया था। इंदिरा युग की भी शुरुआत ये नागपुर शहर से हुई। नागपुर शहर से संजय गांधी की सबसे बड़ी रैली, जब वो युवक कांग्रेस में थे तो नागपुर में मैं महाराष्ट्र का अध्यक्ष था यूथ कांग्रेस का, तो उस समय यहाँ सबसे बड़ी रैली हमने आयोजित की थी। विलास मुत्तमवार जी ने राजीव गांधी जी को राजनीति में लाने की जो सबसे बड़ी रैली हुई थी वो नागपुर में हुई थी। उसके बाद वो जनरल सेक्रेटरी बने थे। सोनिया जी का भी संविधान के खिलाफ अभियान ये नागपुर से ही शुरू हुआ और नागपुर में बहुत बड़ी रैली करके बाबा साहब अम्बेडकर की दीक्षा भूमि से पूरे देश को सोनिया जी ने संदेश दिया था। राहुल जी का भी यहाँ महात्मा गांधी के सेवाग्राम आश्रम से, विनोबा जी के आश्रम से राहुल जी की भी पदयात्रा का, राहुल जी का राजनीतिक जीवन का, कैरियर की बहुत बड़ा आशीर्वाद उनको यहाँ से सेवाग्राम से और उससे राहुल जी को मिला है।
तो नागपुर ये ऐतिहासिक जगह है, सांप्रदायिक शक्तियों का ये केंद्र है। यहाँ से पूरे हिंदुस्तान में सांप्रदायिकता की नफरत फैलाने का काम नागपुर से या हिंदू संगठन ये वो काम करते हैं। नागपुर में बाबा साहब अम्बेडकर ने लाखों लोगों के साथ दीक्षा भूमि में एक बुद्ध धर्म स्वीकार किया। नागपुर सेक्युलर जगह है। 2014 तक हमेशा नागपुर का लोकसभा कांग्रेस का जीत के आया। कांग्रेस का ये बड़ा गढ़ है। मैं खुद राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के गुरुजी जहाँ के मतदाता है, वहाँ से 25 साल एमएलए जीत के आए। तो ये जगह जो है, ये शुरू से इंदिरा परिवार की, नेहरू परिवार की, कांग्रेस की सबसे चाहने वाला विदर्भ है, नागपुर है। आज यहाँ से फिर से हिंदुस्तान की जो लड़ाई हो रही है, शंखनाद हो रहा है लोकसभा चुनाव का, ये 2024 में फिर से कांग्रेस वापिस आए और सांप्रदायिक शक्तियों को दबाया जाए, वो अभियान आज नागपुर से शुरू होगा। हम सब लोग उसमें शामिल हो रहे हैं।
आज नागपुर में कांग्रेस अपना एक सौ उनतालीसवां जन्मदिन या कहिए कि स्थापना दिवस मना रही है। इस मौके पर आप देश को क्या संदेश देना चाहेंगे, जबकि जो थीम है वो हैं तैयार हम है?
बिल्कुल सही कहा आपने, है तैयार हम। हम नफ़रत के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए, किसानों का जो शोषण हो रहा है, जो जात पात समाज के नाम पे बांटने का काम हो रहा है, उसके लड़ने के लिए तैयार है। ये पैगाम देने के लिए, ये संदेश देने के लिए आज का ए आई सी सी के द्वारा एक कार्यक्रम आयोजित किया गया है। और मैं ख़ास तौर पे बताना चाहता हूँ, नागपुर जो है ये भारत के सेंटर में है और यहाँ से जो एक विचारों का, एक यहाँ से जो सकारात्मक मोहब्बत का पैगाम लेके पूरे देश में जाएंगे, इसलिए नागपुर में आयोजन किया गया है। यहाँ पे एक दूसरा संगठन है जो न, जो जिसका भी हेडक्वार्टर है, जो नफ़रत बांटने का काम करते हैं, लेकिन यहाँ राहुल जी के नेतृत्व में, खड़गे जी के नेतृत्व में, नाना पटोले जी के नेतृत्व में यहाँ से पैगाम देना चाह रहे हैं कि नफ़रत के बाज़ार में हम मोहब्बत बांटने का काम कर रहे हैं।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस हमेशा से जनता से और जनता के लिए काम करती रही है और अब इस पूरे कैंपेन में जनता की भागीदारी को सुनिश्चित करने के लिए, तानाशाही के खिलाफ जंग के किस लड़ाई में उनकी भागीदारी को सुनिश्चित करने के लिए डोनेट फॉर देश नाम का कैंपेन भी स्टार्ट किया गया। इस पर आप क्या बोलेंगे?
ये बिल्कुल सही है। देखिए, ये हम जो है, हम चाहते हैं कि हमारे हर चीज़ में लोगों का सहभाग हो और लोग हमारे इस देश के संविधान बचाने के लिए, एक देश के लोकतंत्र बचाने के लिए तन से भी साथ में है, मन से भी साथ में। अगर वो जिसके पास, जिनको कुछ धन है वो देने का काम थोड़ा-थोड़ा भी करे तो इसी में बहुत अच्छा है। उसको भी एहसास होता है कि मैंने भी कुछ कंट्रीब्यूट किया है, एक भावना जागती है और मुझे बड़ी खुशी है। डोनेट फॉर देश के बारे मामले में बहुत लोग आगे आ रहे हैं और आगे आते रहेंगे और इसी से कांग्रेस मजबूत होंगी और 2024 में राहुल जी के नेतृत्व में, खड़गे जी के नेतृत्व में हम जीतने वाले हैं।